नमस्कार, चलिए आपकी पाम का एनालिसिस करते हैं, क्या कुछ आपकी पाम बताती है। और पाम का एनालिसिस करने से पहले एक बार मैं आपकी kundli चेक कर लेती हूँ। देखिए आपकी जो kundli है, देखिए 27 जून 1982 है, है ना, 27 जब 7 और 2 को प्लस करेंगे हम तो हमारा एकल नंबर आएगा 9, यानी कि आपका जन्मांक जो है ना, मूलांक जिसको बोलते हैं, वो 9 है। तो 9 जो नंबर होता है ना, ये मंगल के द्वारा रूल किए जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे जातक में मंगल की प्रवृत्ति जरूर होती है, लाइक साहस बहुत अच्छा होगा, सोशल होंगे, क्रोध बहुत जल्दी आती है, है ना, पेशेंस लेवल थोड़ी कम होती है, भूमि वाहन का बहुत अच्छा सुख मिलता है। जब आप इन तीनों को ऐड करेंगे 27 जून 1982 को, तो ये नंबर 8 आएगा। 8 नंबर ये शनि के द्वारा रूल किए जाते हैं, तो आपका जो लकी अंक है 8 है। तो काम भी आपको शनि से रिलेटेड करना चाहिए, उसमें सफलता मिलेगी। शनि से रिलेटेड काम हो गया, लोहे का काम, चमड़े का काम, खदान का काम, है ना, ये सब चीज जो होता है ना शनि से रिलेटेड आपका हो गया। उसके बाद देखिए लगन, लगन आपका वृष लगन है, राशि आपकी सिंह बन रही है, नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है, सप्तमी तिथि है, है ना, योग व्यतिपात है। तो देखिए अब आइए kundli पे। देखिए सबसे पहले दो नंबर, दो नंबर यानी कि वृष राशि, वृष राशि के स्वामी शुक्र स्वयं बैठे हुए हैं लगन में, ठीक है, डिग्री भी ठीक ठाक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, लगन में ही बहुत उत्तम योग बन रहा है आपका Malavya योग। लगन में ही Malavya योग बनना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। ऐसे जातक को लाइफ में लग्जरी और कंफर्ट, रोमांस, प्लेजर हर चीज रहता है। और साथ ही साथ प्लस पॉइंट क्या है, शुक्र के साथ बुध एकदम 19 डिग्री पे कंजक्ट है, बेस्ट ये कॉम्बिनेशन बोलते हैं। तो ये शुक्र और बुध का कॉम्बिनेशन लक्ष्मी नारायण योग बना दिया, ठीक है। अब इसका फल क्या होगा, कभी भी धन दौलत पैसे की कमी नहीं होगी ऐसे जातक जातक को। बुध बहुत अच्छा यहाँ रिजल्ट देगा, बुद्धिमान होंगे, वाणी के बहुत धनी होंगे, बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। अब 3 नंबर देखिए, धन भाव के स्वामी ये हैं, ये धन भाव के स्वामी आपके लगन में है, तो धन संबंधी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखिए यहाँ चार नंबर, चार नंबर कर्क राशि, कर्क राशि के स्वामी चंद्र, ये भी आपके केंद्र में बैठे हुए हैं, ये भी अच्छा फल ही देंगे। यहाँ माता का सुख होता है ऐसे जातक को, है ना, अपने घर परिवार से बहुत लगाव होता है, बहुत ज्यादा अपने घर से बर्थ प्लेस से दूर नहीं रहना चाहिए ऐसे लोगों को, बहुत अच्छी फल देता है, घर के पास ही रहना चाहिए ऐसे लोगों को, वहां पे बहुत अच्छा फल देगा। 6 नंबर है इसका, देखिए आपके ये जो हाउस है ना, त्रिकोण हाउस बोला जाता है, फिफ्थ हाउस बहुत अच्छा हाउस होता है, बहुत शुभ हाउस होता है, बहुत ही फ्रूटफुल हाउस होता है। इसके स्वामी बुध जाके बैठे हुए हैं शुक्र के साथ, आपकी kundli में शुक्र और बुध की प्लेसमेंट बहुत ही उत्तम है, तो ये बहुत अच्छा फल देंगे। तो बिजनेस बहुत अच्छा रहता है, बिजनेस माइंडेड होते हैं ऐसे जातक। काफी अच्छा आपकी kundli है, फर्स्ट लुक में ही kundli बहुत अच्छी दिख रही है आपकी। उसके बाद सात नंबर, सात नंबर तुला राशि, देखिए सिक्स हाउस के स्वामी आपके लगन में बैठे हैं, हालांकि सिक्स हाउस के स्वामी लगन में बैठ के अच्छा ही फल देंगे, मतलब जो है ना आपके शत्रु रोग ऋण है ना, इनसे आपको निजात रहेगा।
ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। एट नंबर है, इसके स्वामी मंगल। देखिए जब भी आपके सेवन्थ हाउस और आपके फिफ्थ हाउस का किसी प्रकार से संबंध बने तो ऐसे जातक का लव मैरिज होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एक पुत्र संतान होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती है। दो, तीसरी चीज़ क्या है ना, यहाँ का स्वामी मतलब केंद्र का स्वामी आपके त्रिकोण में बैठे तो ऐसे जातक या तो खुद ही डॉक्टर प्रोफेशन होता है ना, क्योंकि शनि मंगल की युति भी बन रही है, खास करके सर्जन है ना, ऐसे प्रोफेशन में जाते हैं। अगर सपोज आप नहीं गए इस प्रोफेशन में तो ऐसे जातक के जो बच्चे होते हैं ना वो जरूर जाते हैं, एक ना एक बच्चे कोई जो कि या तो डिफेंस में जाएंगे, सेना डिफेंस जो भी होता है, या खेल में जाएंगे, या फिर आपके डॉक्टर लाइन में जाएंगे, है ना, सर्जन। नाइन नंबर है, सिक्स हाउस के स्वामी देखिए विपरीत राजयोग बन रहा है आपका, आपके जो है ना ये हो गया आपका एट्थ हाउस के स्वामी आपके बैठ गए हैं सिक्स हाउस में। पढ़ाई किसी और का, करियर किसी और चीज में बनता है। हालांकि शत्रु गुरु थोड़ा प्रॉब्लम है आपको, गुरु में, गुरु में प्रॉब्लम है आपको, पेट संबंधी प्रॉब्लम हो सकता है, संतान लेट होना, इन सभी चीजों को दिखा रहा है यहाँ पे। अब दस नंबर देखिए, भाग्य भाव के स्वामी भी आपके शनि बन रहे हैं, जो कि एकदम से यहाँ पे आके बैठे हुए हैं, वेल प्लेस्ड हैं। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि मंगल के साथ हैं तो क्या होता है ना, ऐसे ज्यादा एग्रेशन बहुत ज्यादा होता है, बात बात पे झगड़ा होना, कलह क्लेश होना, चोट चपेट लगना। लेकिन आपकी बुद्धि इतनी अच्छी है ना, बुद्धि इतनी अच्छी है ना, तो इस चीज से आप सब निजात पा लोगे। देखिए सबसे बड़ी बात भाग्य भाव और रोजगार, मतलब आपके kundli में शनि का भी प्लेसमेंट, शनि भी बहुत अच्छा फल दे रहा है। त्रिकोण और केंद्र भाव के स्वामी त्रिकोण में बैठे हुए हैं, ये भी बहुत अच्छा, और मित्र राशि में बैठे हुए हैं, ये भी बहुत अच्छी फल दे, बहुत अच्छा फल देगा। बारह नंबर यानी कि लाभ भाव के स्वामी चले गए सिक्स हाउस में, तो है प्रॉब्लम, धन जमा करने में प्रॉब्लम होता है। अच्छा आपके घर में मैं आऊंगी उस पर, एक नंबर, एक नंबर मंगल हो गया है ना, मेष राशि, इसके स्वामी ये बैठे हुए हैं यहाँ पे। हालांकि ट्वेल्थ हाउस के स्वामी यहाँ बैठ जाए तो अच्छा ही फल देगा, लेकिन संबंध बना रहा है तो वही चोट चपेट कोर्ट कचहरी थोड़ा सा परेशान करता है। अब देखिए सूर्य और राहु की युति यहाँ पे आपको ग्रहण योग का निर्माण कर दिया है। ग्रहण योग पितृदोष जिसको बोलते हैं, तो इसका आपको रेमेडीज करनी बहुत ही जरूरी है। अदरवाइज गवर्नमेंट पैसा आना, विदेशों से पैसा आना, ये धन भाव है, विदेशों से पैसा आना, गवर्नमेंट से पैसा आना, ये बहुत अच्छा है आपकी kundli में, है ना। रिश्तेदारों से आपकी नहीं ज्यादा बनती होगी, इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद देखिए बुध शुक्र का मैंने बता ही दिया, बुध और शुक्र बहुत अच्छा योग बना रहा है, लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है, तो इसका प्लस पॉइंट है कि आपको धन दौलत बानी बहुत अच्छी रहेगी। इसकी दृष्टि सेवंथ पे है तो सेवंथ पे दृष्टि पार्टनरशिप में बहुत अच्छा रहेगा सब कुछ, है ना। पार्टनरशिप में कोई काम करे तो बहुत आपका फलेगा, खास करके मेल पार्टनर आपको बहुत सपोर्ट करेगा लाइफ में, है ना। तो ये चीज है, लव मैरिज वगैरह होने के चांस। अब देखिए मंगल शनि की युति यहाँ पे निगेटिव फल देगा। क्या निगेटिव फल देगा? वही चोट चपेट कोर्ट कचहरी आपको घुमाएगा। मंगल की दृष्टि पहले देख लेते हैं, एक दो तीन चार। देखिए मंगल की दृष्टि पड़ रही है एट्थ हाउस पे, ये भी निगेटिव है। उसके बाद सातवीं दृष्टि आपके लाभ भाव पे पड़ रही है, तो यहाँ भी थोड़ा दिक्कत है, है ना। आठवीं दृष्टि खर्चे के भाव पे, तो है प्रॉब्लम, है ना।
तो यहाँ पे इसकी रेमेडीज आपको शनि मंगल की और सूर्य राहु पितृदोष की रेमेडीज करनी है। शनि की दृष्टि बहुत अच्छी होगी क्योंकि शनि बहुत अच्छे यहाँ पे हैं प्लेस। एक, दो, तीन, तीसरी दृष्टि आपके सप्तम भाव पे कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा है। थोड़ा सा शादी में कलह क्लेश होता है लेकिन ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। क्या सातवीं दृष्टि जो है ना लाभ भाव पे, तो शनि से रिलेटेड चीजों में ऑकल्ट हो गया या फिर शनि से रिलेटेड है ना जजमेंटल चीजों में बहुत अच्छी सफलता मिलती है। सेवन, एट, नाइन, टेन, दसवीं दृष्टि पड़ रही है आपके धन भाव पे, सही है, अच्छा है ये भी। शनि की दृष्टि आपको अच्छा फल देगा क्योंकि आपके ना कारक ग्रह हो गए, आपके kundli में शनि कारक ग्रह है, कारक ग्रह नहीं है, तो ये अपना ऑलवेज अच्छा ही फल देंगे। अब गुरु की दृष्टि देखिए, गुरु की पांचवी दृष्टि, एक दो तीन चार, पांचवी दृष्टि आपके रोजगार के भाव पे पड़ रहा है, तो रोजगार के भाव पे पांचवी दृष्टि पड़ने पे देखिए गुरु की दृष्टि अमृत बोली जाती है, लेकिन ये अशुभ दृष्टि है। एक तो आपके kundli के लिए ये शुभ ग्रह नहीं है, शत्रु राशि में बैठे हैं, सिक्स हाउस में बैठे हुए, तो थोड़ा रोजगार में स्टेबिलिटी को कमी करता है ऐसे, ठीक है। उसके बाद सेवंथ दृष्टि इसके ट्वेल्थ हाउस पे पड़ रहा है तो खर्चों में बढ़ोतरी करेगा। और नाइन्थ दृष्टि धन भाव पे, धन संचय भी आपका हो जाएगा। एक बार नवांश kundli में आपकी देख लेती हूँ। देखिए नवांश kundli में सूर्य चला गया है ना, एट नंबर चंद्र नीच का हो गया इसमें, शनि देखिए मंगल और बुध, बुध अच्छा है यहाँ पे, बहुत अच्छा फल दे रहा है बुध। शुक्र उच्च का हो गया देखिए इसमें, है ना, नवांश kundli, लगन kundli में डिग्री चेक कीजिए, नवांश kundli में पता चल जाएगा। तो शुक्र उच्च का हो गया यहाँ पे। राहु देखिए, राहु बहुत अच्छा फल दे रहा है, पराक्रम भाव में बैठ गया है, बहुत पराक्रमी साहसी होते हैं। मंगल आपका उसी घर में है, सेम जगह, तो मंगल अच्छा फल देंगे यहाँ पे। अब अब की दशा कौन सी चल रही है, देखिए आपकी राहु की महादशा चल रही है जो कि 2026 तक चलेगी। और राहु के अंदर जो है अभी आपकी सूर्य की अंतरदशा चल रही है। टाइम जो है ना 2022 से 23 का नवंबर तक बहुत अच्छा टाइम नहीं रहेगा, गड़बड़ टाइम रहेगा, जैसे आपके मान सम्मान को ठेस पहुंचना है ना, इन सभी चीजों का, तो आपको इसकी रेमेडीज करनी जरूरी है, ठीक है, तभी चीजें थोड़ी अच्छी होगी। जैसे ही गुरु की महादशा आएगी तो धीरे धीरे चीजें ठीक होनी शुरू होगी। चलिए अब आपके पाम पे आते हैं। आपकी पाम देखिए, आपकी जो पाम है ना ये वाटर एलिमेंट का पाम है, क्योंकि आपकी जो पाम रेक्टेंगुलर है और फिंगर लंबी है। इंट्यूटिव हैं आप, है ना, बहुत इमोशनल हैं, एनालिटिक पर्सनैलिटी है, कोई भी चीज का एनालिसिस वगैरह बहुत अच्छे से कर लेते हैं, इंट्यूशन काफी स्ट्रांग है आपका। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप देखेंगे अपने पाम को, रेक्टेंगुलर पाम है तो मेंटली काम करने में ज्यादा सक्षम रहते हैं कंपेयर देन आपका फिजिकली वर्क, है ना। अब देखिए रत्न, एक मिनट में स्टोन के बारे में भी आपको बता देती हूँ कौन सा स्टोन आपको पहनना चाहिए। नीलम आपके लिए बेस्ट रहेगा, नीलम पन्ना बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। नीलम तो सबसे बेस्ट रहेगा, नीलम आपके लिए बहुत अच्छा है, मिडिल फिंगर में आप पहन सकते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पे सेटिंग लो है तो स्ट्रगल लाइफ में देगा, लेकिन उसके बाद अप सेटिंग है तो विवेक से बुद्धिमान से आप अपने पोस्ट पे आ जाएंगे। नोट्स क्लियर है तो क्लियर बोलना सुनना आपको पसंद आता होगा, कोई भी चीज को, है ना, घुमा फिरा के नहीं बोलना है, एकदम साफ साफ बोलिए सुनिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद आपकी गुरु की फिंगर, देखिए गुरु की फिंगर और आपके सूर्य की फिंगर बहुत अच्छी है, है ना, दोनों बैलेंस है, बराबर है, और ये हल्की कल्ट है तो आध्यात्मिक होते हैं ऐसे जातक, है ना। आध्यात्मिक में यहाँ पे आपको ये नहीं कह सकती हूँ धार्मिक, आध्यात्मिक आप हैं, है ना, कि मानवता का गुण भरा रहता है ऐसे जातक में। उसके बाद ये दोनों बैलेंस है तो बहुत संतुलित जीवन रहता है, लेकिन रिश्तेदारों के साथ बिल्कुल आपकी नहीं मतलब निभती है, या तो रिश्तेदार पसंद नहीं करते हैं या आप रिश्तेदार को पसंद नहीं करते हैं, खास करके ससुराल पक्ष को, क्योंकि गुरु पे इस तरह से है ना, यह ससुराल को ही रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। बाकी गुरु अच्छा है तो आप में लीडरशिप क्वालिटी, संतान सुख, हर सुख मुझे दिख रहा है, क्लियर कट अच्छा है, लेकिन थोड़ी लेट होगी क्योंकि यहाँ पे आप सेटिंग देखेंगे ना हल्की झुकाव है, तो कहीं ना कहीं संतान के सुख में लेट होना। अगर हस्बैंड का kundli अच्छा है तो जल्दी भी हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि संतान दोनों की kundli पे डिपेंड करता है। तो गुरु आपका ओवरऑल अच्छा है, उच्च शिक्षा को, प्रोफेसर हो गया, जज हो गए, आध्यात्मिक काम हो गए, इन सभी चीजों में सक्सेस मिलता है। शनि की फिंगर अच्छी है, अकेला रहना बिल्कुल पसंद नहीं आता है आपको, है ना, सोशल आपको ज्यादा होना अच्छा लगता है, पॉलिटिक्स वगैरह में बहुत अच्छा रुझान रहता है, क्योंकि रिसर्चेबल नेचर है आपका, कोई भी चीज के जड़ तक जाने का, है ना, जासूसों वाली नेचर होते हैं ऐसे लोगों का, तो ये बहुत अच्छा है आपका शनि। मेडिटेशन में है, डिसिप्लिन लाइफ पसंद है। सूर्य की फिंगर अच्छी है तो नेम फेम रिस्पेक्ट बहुत अच्छी लाइफ में मिलेगी और मिलती भी होगी, है ना, सूर्य की फिंगर अच्छी है आपकी। अब देखिए आपकी बुध की फिंगर की लेंथ बहुत अच्छी और कल्ट है। देखिए जब भी बुध की फिंगर किसी भी जातक का आप कल्ट देखें ना तो समझ जाए ऐसे जातक ना अपने क्षेत्र में, अपने एरिया में एक्सपर्ट होते हैं, है ना, चाहे आपका जो भी चीज है उसमें बहुत ज्यादा एक्सपर्ट होते हैं, क्योंकि आपका नेचर है ना एकदम रिसर्चेबल नेचर है, अंदर तक जाके उस चीज को सीखना समझना, तो एक्सपर्टी तो उसी सब चीजों में आती है ना, तो बहुत ही ज्यादा एक्सपर्ट है। कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, मैनेजमेंट बहुत अच्छा है आपका, कैलकुलेशन अच्छा है, मैथमेटिक्स अच्छा है, बैंकिंग के क्षेत्र में बहुत अच्छा जॉब करने वाले होते हैं, बहुत अच्छा करने वाले होते हैं आपका, है ना। बुद्ध बहुत अच्छा है, अट्रैक्शन भी बहुत होता है, उम्र से बहुत कम दिखते हैं ऐसे ज्यादा। अब देखिए लेडीज के फैंग मतलब पाम में और इस पाम में इतना लंबा अंगूठा होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। जब भी इतना लॉन्ग अंगूठा हो जाए ना तो ऐसे लोगों को कहा जाता है कि ये लोग बाय बॉर्न लीडर होते हैं, डिसीजन लेने में एक्सपर्ट होते हैं, मतलब एक बार जो डिसीजन ले लिया सो ले लिया और सही डिसीजन लेते हैं, बहुत अच्छी डिसीजन मेकिंग पावर होता है। आपका इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है, आपका सिक्स सेंस एक्टिव है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बुद्धा आइज है, क्लियर कट बुद्धा आइज और कहीं से खुला हुआ नहीं है। सिक्स सेंस बहुत एक्टिव है, जो लगता है वही होता है, और हाथ भी आपका जो है ना वाटर एलिमेंट का है, तो ये प्लस पॉइंट है। हाँ, विल पावर थोड़ा वीक है तो स्टार्ट करने में कोई काम को थोड़ा सा हिम्मत नहीं होता है, कोई आपको पुश करने वाला चाहिए, फिर आप स्टार्ट कर दिए तो कर दिए।
लॉजिक बहुत अच्छी चीजों में लगाते हैं, लॉजिक पावर बहुत अच्छा है, विल पावर थोड़ा वीक है, एडजस्टेबल है, हर जगह एडजस्ट कर जाती हैं, ठीक है। दाम्पत्य जीवन सब अच्छा दिख रहा है मुझे। तो अंगूठा भी आपका बहुत अच्छा है, सबसे स्ट्रांग अंगूठा है, पाम का सोल बोला जाता है, वही आपका स्ट्रांग है, आत्मा स्ट्रांग है, है ना। अब देखिए आपकी गुरु की माउंट रिंग ऑफ सोलोमन है, इंट्यूशन स्ट्रांग यहाँ से भी दिख रहा है, तो इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है आपका। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से लाइनें हैं, शनि से आती हुई लाइनें सब धन के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है। अब आपके shani mount को देखिए, देखिए shani mount के मंगल और शनि की बन रही है, इसमें भी टेक्निकल नॉलेज ऐसे जातक करते हैं, लेते हैं, ठीक है। टेक्निकल नॉलेज या फिर आप वाहन, प्रॉपर्टी है ना, प्रॉपर्टी से संबंधित काम करना आपके लिए अच्छा रहेगा या फिर आपके नाम पे अच्छा फलेगा, क्योंकि यहाँ पे भी आपका ना कमल के पुष्प का साइन है, तो ये साइन आपको धन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा माना गया है। यहाँ पे आप देखेंगे, इस एरिया को आप देखेंगे तो बिल्कुल क्लियर कट है, तो ये बहुत अच्छा है। धन, पैतृक संपत्ति वगैरह, मतलब गिफ्ट में बहुत अच्छा धन मिलता है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज और होता है, जैसे ट्रेवलिंग वगैरह से धन आना, बहुत अच्छे गाइड होते हैं ऐसे जातक, ट्रेवलिंग करना पसंद आता है आप लोगों को, ठीक है। तो ये चीज है आपका। शनि भी अच्छा है, शनि के और झुकाव है गुरु का, तो घर में कलह क्लेश थोड़ा रहता है। उसके बाद आपकी सूर्य, देखिए सूर्य पे क्या है ना, यहाँ से इस तरह से रेखाएं आ रही है, उसके बाद यहाँ से भी एक ट्रायंगल बना रही है, तो गवर्नमेंट जॉब या विदेशों से पैसे आने की योग है, ठीक है। उसके बाद आपका सूर्य माउंट अच्छा है, नो डाउट बहुत अच्छा है, ठीक है, मान सम्मान स्वाभिमान के साथ रहेंगे। लेकिन kundli में पितृदोष बन रहा है तो इतना स्ट्रांग लाइन और थोड़ा सा ये दबा हुआ माउंट है, है ना। लाइन तो है, इसका इफेक्ट आपको बैड नहीं पड़ेगा, लेकिन क्योंकि लाइंस हैं यहाँ पे, पावरफुल साइन है, लेकिन इसकी निवारण करना जरूरी है। इसके लिए आप तांबे का एक कॉपर का यहाँ पे रिंग पहन सकते हैं, छल्ला। आप कौन सा रिंग पहने मुझे नहीं पता, बट आप छल्ला पहन सकते हैं। अब देखिए बुध, बुध माउंट पे भी इस तरह से लाइन है और इसका उभार सूर्य के तरफ है, है ना। तो इसका मतलब क्या होता है, आपका जो काम होता है ना दूर दूर देश तक फैलना, है ना, लोग आपको दूर दूर के लोग जानना। सूर्य का काम ही होता है आपके नेम को एकदम से विस्तृत करना, विस्तार करना आपके नेम फेम को। तो ये बुध आपका बहुत अच्छा, हीलिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है, वाणी बहुत स्ट्रांग है आपकी, बहुत अच्छी पावरफुल है, अट्रैक्शन बहुत अच्छा है। बाहरी मंगल अच्छा, मेंटली स्ट्रांग है आप, फिजिकली स्ट्रांग है, है ना, मेंटली फिजिकली दोनों रूप से बहुत स्ट्रांग। एरिया देखिए कितना बड़ा है, तो बहुत साहसी है आप। ऐसे लोग अक्सर डिफेंस में, पुलिस लाइन हो गया, जिस जहाँ की पावर पोजीशन रहता है वैसे जॉब करें, जहाँ पे आपकी रुतबा हो वैसे जॉब करने वाले होते हैं। उसी प्रकार से चंद्र माउंट ना निगेटिव है ना पॉजिटिव है, यहाँ पे आप देखेंगे ठीक है। ketu mount भी सेम है, ना निगेटिव है ना पॉजिटिव है आपका। लेकिन शुक्र का एरिया देखिए कितना बड़ा एरिया है, जैसे कि kundli में और हाथ बिल्कुल आपका मिल रहा है, तो आपका मूड स्विंग का प्रॉब्लम होगा। एक लग्जरी कंफर्ट लाइफ में बहुत ज्यादा होती है। दो, ब्रांडेड चीजें, एक्सपेंसिव चीजें पसंद आना, है ना, ये सारी चीजें हैं। आप काफी खुद अट्रैक्टिव होंगे और लाइफ पार्टनर भी आपके उतने ही ज्यादा सपोर्टिंग अट्रैक्टिव मिलते हैं। शुक्र आपका अच्छा है तो लाइफ में कोई चीज की कमी होती नहीं है। उसके बाद मेन लाइन, मेन लाइन पे सबसे पहले heart line, heart line बिल्कुल अच्छी नहीं है आपकी। और सबसे पहली बात तो यहीं तक है, आपके शनि तक है। मनी माइंडेड होते हैं आप लोग, है ना, सोते जगते एकदम पैसे के बारे में सोचना, प्रैक्टिकल होते हैं आप लोग, है ना, तो ये चीज दिखा रहा है। तो थोड़ा सा आपको हार्ट का भी ध्यान रखना है, खास करके इमोशंस का और हार्ट का। ये बिल्कुल heart line अच्छी नहीं है आपका। उसके बाद आपकी mind line, mind line भी देखिए तो आपका थर्टी टू तक अच्छा नहीं है, बिल्कुल कटा फटा, बिल्कुल सही नहीं। लेकिन उसके बाद ये लॉन्ग mind line और लंबी mind line आपके मंगल तक गई है। जैसे थर्टी टू आप क्रॉस किए होंगे वैसे ही आपकी माइंड में सडन एक चेंज आ जाना, स्ट्रॉन्ग पॉइंट आ जाना, है ना, कोई चीज को बहुत अच्छे से सोचना, साहस बल मिलना, है ना, इस चीज को दिखा रहा है। और ये लाइन जो है ना दो मुखी है mind line, तो बहुत सोच समझ के समझदार होते हैं लोग। और इससे ब्रांच भी गया हुआ है, तो माइंड भी स्ट्रांग है, जो भी प्रॉब्लम थर्टी टू तक रहा है आपको। लाइफ लाइन जो है, लाइफ लाइन बिल्कुल इस तरह से गई हुई है केतु, तो घर से दूर रहने बसने का योग को दिखा रहा है, ठीक है। हालांकि घर के पास भी आपकी तरक्की अच्छी होगी, लेकिन घर से दूर भी आपको रहने का योग है, बसने का योग है। फैमिली को लेके बहुत ज़्यादा प्यार है, फैमिली के बिना रहना बिल्कुल इनके लिए इम्पॉसिबल है, ठीक है। ईश्वरीय लाइन भी है तो ईश्वरीय कृपा भी है। आपकी जो primary line है ना बहुत हल्की है, तो कहीं ना कहीं फिजिकली प्रॉब्लम दिख रहा है मुझे, तो उस पर थोड़ा आप ध्यान दीजिए। luck line भी आपका इस तरह से गया हुआ है, जो कि बिल्कुल भाग्योदय हो गया, लेकिन लेट, वही थर्टी थ्री के बाद आपका भाग्योदय है लिखा हुआ है। देखिए यहाँ से इस प्रकार से ये लाइनें जा रही हैं, लाइनें सारे अभी जा रही हैं, लेकिन स्ट्रांग लाइनें कुछ भी नहीं है। एडिक्शन की लाइनें हैं, किसी ना किसी चीज़ का एडिक्शन रहता है, है ना, उसके बिना आप नहीं रह सकते। चाहे कॉफी, किताब पढ़ने का, मूवी देखने का, कोई भी चीज़ हो सकता है, उसके बिना आप नहीं रह सकते हैं, ठीक है। तो एडिक्शन है। आपको मैं रेमेडीज बताऊंगी, क्योंकि ये जो है ना primary line जब अच्छी नहीं हो तो kundli में पितृदोष वगैरह रहता है, तभी इस तरह का प्रॉब्लम होता है। और आपकी kundli में बहुत स्ट्रांग है तो उसकी रेमेडीज मैं आपको बताऊंगी। मंगल शनि की युति की रेमेडीज और आपको सूर्य राहु की युति की रेमेडीज, है ना, ये दोनों रेमेडीज बताऊंगी। और आप अगर हार्ट वगैरह में कुछ भी आपको लगता है ब्लड संबंधी, हार्ट संबंधी प्रॉब्लम, तो तुरंत आप चेकअप करवाइए। हड्डी, दांत, बाल, इन सभी से भी प्रॉब्लम हो सकता है आपको। तो I think मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण कर दिया। इसके बाद कोई लाइन्स, रेखाएं, चिन्ह, सवाल रहेंगे तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। नमस्कार।